तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं hrithik roshan सर की आने वाली बड़ी मूवियों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि आने वाले टाइम में काफ़ी सारी बड़ी मूवियाँ आने वाली है hrithik roshan सर की। तो इस वीडियो में आज हम उनकी सारी मूवियों के बारे में बात करने वाले हैं। तो ये वीडियो लंबा होगा, इसलिए आप इस वीडियो को स्किप ना करें और इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो दोस्तों, इस लिस्ट में बात कर ले उनकी आने वाली पहली बड़ी मूवी की। तो दोस्तों बता दें कि इस मूवी का नाम है फाइटर, जो कि एक एक्शन ड्रामा फिल्म होने वाली है। वहीं इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं सिद्धार्थ आनंद, जिन्होंने इससे पहले वॉर और बैंग बैंग जैसी मूवी रिलीज की है। और बताया दोस्तों, इस मूवी में हमें hrithik roshan के साथ दीपिका पादुकोण दिखाई देने वाली है। वहीं इस मूवी को प्रोड्यूस कर रहे हैं सिद्धार्थ आनंद और ये मूवी मार्फ्लिक्स बैनर के तले बनने वाली है। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि इस मूवी का बजट लगभग 250 करोड़ के आसपास का बताया जा रहा है। तो दोस्तों आप समझ ही गए होंगे कि ये कितनी बड़ी मूवी है। तो दोस्तों बता दें कि इस मूवी की रिलीज़ डेट के बारे में, तो इस मूवी की रिलीज़ डेट 2022 के एंड तक की बताई जा रही है। जी हाँ दोस्तों, ये वाकई में काफ़ी ज़्यादा बड़ी मूवी होने वाली है। तो दोस्तों बात कर ले अब उनकी आने वाली दूसरी बड़ी मूवी की। तो दोस्तों इस मूवी का नाम है विक्रम वेधा रीमेक, जो कि एक गैंगस्टर ड्रामा फिल्म है और एक साउथ मूवी है, जिसमें हमें विजय सेतुपति और आर माधवन एक साथ दिखाई दिए थे। वहीं इस मूवी का बजट था 11 करोड़ रुपए और इस मूवी ने 60 करोड़ की कमाई कर ब्लॉकबस्टर हो गई थी। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि ये मूवी को डायरेक्ट करेंगे हिंदी में अब पुष्कर और गायत्री। जी हाँ दोस्तों, वही इस मूवी में हमें hrithik roshan के साथ दिखाई देने वाले हैं सैफ अली खान और ये मूवी की शूटिंग 2021 के एंड तक शुरू होने की बताई जा रही है। जी हाँ दोस्तों, और ये मूवी की रिलीज़ डेट 2022 या 2023 में बताई जा रही है। अभी तक रिलीज़ का डेट का कोई फिक्स नहीं हुआ है। तो दोस्तों बात कर ले अब उनकी आने वाली तीसरी बड़ी मूवी की, तो इस मूवी का नाम है War 2। जी हाँ दोस्तों, War 2 वॉर आपने देखी होगी, एक ब्लॉकबस्टर फिल्म थी जिसने 475 करोड़ की अर्निंग की थी। जी हाँ दोस्तों, जिसमें हमें hrithik roshan और टाइगर श्रॉफ दिखाई दिए थे। वहीं दोस्तों अब इसका दूसरा पार्ट लाने की तैयारी हो चुकी है और इस मूवी में हमें hrithik roshan दिखाई देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, वही बता दें कि इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं सिद्धार्थ आनंद। वहीं ये मूवी की रिलीज़ डेट 2024 तक बताई जा रही है और इस मूवी की शूटिंग शुरू होने में भी टाइम लगेगा। जी हाँ दोस्तों, अब बात कर ले उनकी आने वाली 4 नंबर की बड़ी मूवी की। तो दोस्तों इस मूवी का नाम है krrish 4। जी हाँ दोस्तों, क्रिस के 3 पार्ट तो हमने पहले ही देख लिए थे और अब इस मूवी का krrish 4 चौथा पार्ट आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि तीनों पार्ट काफ़ी ज़बरदस्त सुपर हिट रहे थे। वहीं इस मूवी के अब स्टार्टिंग रोल में हमें hrithik roshan, कियारा आडवाणी और प्रियंका चोपड़ा दिखाई देने वाले हैं और इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं राकेश रोशन। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि इस मूवी की रिलीज़ डेट 2023 बताई जा रही है। और दोस्तों वही बात कर ले अब उनकी आने वाली पांचवी मूवी की, तो वही इस मूवी का सीक्वल पार्ट क्रिश 5 होगी। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि क्रिश 4 और क्रिश 5 लगभग साथ में रिलीज करने की बात कही जा रही है। वहीं इस मूवी में विलेन के तौर पर hrithik roshan को ही बताया जा सकता है, क्योंकि अभी तक इसका कोई फिक्स नहीं हुआ है। अंदर की खबर यह है कि अभी hrithik roshan या नवाजुद्दीन सिद्दीकी इसमें विलेन का रोल निभा सकते हैं। तो दोस्तों बात कर ले उनकी आने वाली छः नंबर की बड़ी मूवी की, तो इस मूवी का नाम है Ramayan 3D। जी हाँ दोस्तों, रामायण मूवी। इस मूवी का बजट लगभग 500 करोड़ बताया जा रहा है और इस मूवी में हमें काफ़ी ज़्यादा एक्टर दिखाई देंगे। वहीं इस मूवी में लीड रोल में hrithik roshan हमें रावण का, वहीं महेश बाबू जो कि साउथ के सुपरस्टार है वो हमें राम का किरदार करते हुए नजर आ सकते हैं। और दीपिका पादुकोण और करीना कपूर दोनों में से कोई एक हमें सीता का कैरेक्टर में दिखाई दे सकती है। अभी तक इसका कोई फिक्स नहीं हुआ है। वहीं इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं नितेश तिवारी, जिन्होंने इससे पहले छिछोरे और दंगल जैसी मूवी को डायरेक्ट किया है। तो दोस्तों बता दें कि इस मूवी की रिलीज़ डेट भी 2024 के आसपास की बताई जा रही है और इस मूवी की शूटिंग 2022 में शुरू होने की बात कही जा रही है। तो दोस्तों बात कर ले उनकी आने वाली सातवें नंबर की बड़ी मूवी की, तो इस मूवी का नाम है महाभारत। जी हाँ दोस्तों, इस मूवी का नाम महाभारत है और इसको डायरेक्ट करने वाले हैं एस एस राजामौली, जिसमें हमें hrithik roshan कर्ण की भूमिका में नजर आने वाले हैं। और अभी तक इसका अनाउंस नहीं हुआ है, लेकिन इस, इस मूवी में काफ़ी सारे बॉलीवुड और साउथ के काफ़ी बड़े-बड़े एक्टर इस मूवी में दिखाई देने वाले हैं और ये मूवी बहुत बड़ी मेगा बजट की मूवी होगी। जी हाँ दोस्तों, और इस मूवी को रिलीज़ किया जाएगा 2024-25 के आसपास, क्योंकि इस मूवी में काफ़ी ज़्यादा एक्टर हैं तो सबकी शूटिंग अलग से होगी और टाइम और शेड्यूल भी एक साथ सेट करने में काफ़ी टाइम लगेगा। जी हाँ दोस्तों, इ-, इस मूवी में काफ़ी ज़्यादा एक्टर है, उसकी जानकारी हम अलग से वीडियो बना के देंगे, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो सकता है। तो दोस्तों बात कर ले अब उनकी आने वाली आठवें नंबर की मूवी की, तो दोस्तों इस मूवी का नाम है अतरंगी रे। जी हाँ दोस्तों, इसमें hrithik roshan का सिर्फ कैमियो होगा। ये को-, इसमें लीड एक्टर तो अक्षय कुमार, धनुष और सारा अली खान है, लेकिन hrithik roshan इसमें कैमियो करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, कुछ टाइम का इसमें hrithik roshan का पार्ट होगा। वहीं ये एक मूवी रोमांटिक ड्रामा मूवी है जिसको आनंद एल राय प्रोड्यूस डायरेक्ट कर रहे हैं। वहीं इसको प्रोड्यूस कर रहे हैं भूषण कुमार और कृष्ण कुमार। और ये मूवी टी सीरीज व कलर येलो प्रोडक्शन के बैनर तले बनने वाली है, जो कि हमें 2022 में देखने को मिल सकती है। तो ये आठ मूवी hrithik roshan की आने वाली कंफर्म मूवियाँ हैं जो हमने आपको बताई। लेकिन इसके बाद तीन और मूवी ऐसी है जो उनकी आ सकती है, जिसमें बात करें तो नौवें नंबर की मूवी की, तो जो कि एक हॉलीवुड मूवी है जिसका नाम स्पाई थ्रिलर मूवी है और इसमें hrithik roshan की बात चल रही है, लेकिन अभी ये कंफर्म नहीं हुई है। वहीं दसवें नंबर की मूवी की बात कर ले तो ये इंशाअल्लाह, जो कि एक्शन ड्रामा फिल्म है और इस फिल्म में हमें सलमान खान दिखाई देने वाले थे, लेकिन कहा जा रहा है कि सलमान खान की डायरेक्टर प्रोड्यूसर के साथ कुछ अनबन हो चुकी है और अब इस मूवी में उन्होंने आने से मना कर दिया है। तो अभी ये मूवी के लिए hrithik roshan के पास गए हैं, तो अभी तक उन्होंने साइन नहीं किए इस मूवी के लिए और अब इस मूवी में वो आते हैं या नहीं इस पर संशय बना हुआ है। तो दोस्तों इस मूवी को डायरेक्ट करेंगे संजय लीला भंसाली और अपोजिट साइड में आलिया भट्ट नज़र आने वाली है। तो दोस्तों अब बात कर ले उनके आने वाले अगले प्रोजेक्ट की, तो ये एक सीरीज है। जी हाँ दोस्तों, एक एक सीरीज है जिसका नाम है द नाइट मैनेजर। जी हाँ दोस्तों, इसका रीमेक बनने वाला है और इसमें hrithik roshan सर के आने की बात चल रही है। जी हाँ दोस्तों, अभी तक ये दोनों फिल्म और ये वेब सीरीज इसमें अभी तक कोई तय नहीं हुआ है कि इसमें hrithik roshan आएंगे या नहीं। अभी तक इन तीनों में ज़्यादा बात hrithik roshan सर के आने की ही चल रही है। जी हाँ दोस्तों, यही थी उनके आने वाली सारी upcoming movies and web series. तो दोस्तों आपको इन मूवियों में से किसका इंतज़ार है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और ऐसी ही खबरें हम आपके लिए इसी चैनल के माध्यम से लाते रहेंगे। तो आप हमारे यूट्यूब चैनल Filmimarket को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों इसी के साथ हम वीडियो करते हैं समाप्त। धन्यवाद।